दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए class 12 का इंग्लिश का sample paper लेकर आया हूं जो आपके बहुत ही काम आ सकता है, क्योंकि आपको दो एग्जाम जो है वो होने वाला करीब है। तो दोस्तों टाइमिंग जो है वो 2 घंटा है, आपको मालूम ही होगा। और मैक्सिमम मार्क्स दोस्तों इसका जो है वो 40 नंबर का, ठीक है। जनरल इंस्ट्रक्शंस आपके सामने लिखा हुआ है, the question paper contains 3 sections, reading, writing and literature, ठीक है दोस्तों। यानी जो आपका सेक्शन, जो क्वेश्चन पेपर होगा ये 3 सेक्शन में डिवाइड होगा, सेक्शन ए, बी और सी में। Section A reading, section B writing और सेक्शन सी दोस्तों होगा वो लिटरेचर का होगा, ठीक है दोस्तों। अ, नंबर 2 है attempt questions based on specific instructions for each part, ठीक है। सेक्शन ए की तरफ चलते हैं दोस्तों, रीडिंग यानी चौदह, चौदह नंबर का ये आएगा, ठीक है दोस्तों। सेक्शन ए जो होगा दोस्तों वो रीडिंग का होगा और ये 14 नंबर का आएगा, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा इसका, read the passage given below, ठीक है। आपके सामने जो पैसेज होगा आपको इसको खूब अच्छे से पढ़ना होगा और दोस्तों नीचे क्वेश्चंस होंगे उसको आपको, अ, उनके आंसर आपको इसी, अ, पैसेज में से आपको देना होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका देखिए पैसेज है, ठीक है, ये 30 तक ये आपका पूरा पैसेज है। अब नीचे दोस्तों देखिए क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ पे लिखा based on your understanding of the passage answer in 8 questions from the 9 given below, ठीक है दोस्तों। 9 क्वेश्चन नीचे लिखे होंगे और उसमें से कोई 8 करना होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन 1 नंबर को, यानी दोस्तों 8 करना होगा तो 8 नंबर का आपका ये, अ, इसमें से आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये देखिए वो तो क्वेश्चन नंबर 1 था, ये 9 क्वेश्चन, 9 में से कोई 8 आप कर लीजिएगा, ठीक है। और नंबर 2 है दोस्तों read the passage given below, ठीक है। दूसरा भी पैसेज है, आपको भी इसे, इसे भी खूब अच्छे से पढ़ना होगा, खूब अच्छे से आप देख लें, ये आपका पैसेज है। और पैसेज पढ़ने के बाद दोस्तों जब आपका पैसेज हो जाएगा तो यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ question based on your understanding of the passage any answer any 6 out of the 7 questions given below, ठीक है दोस्तों। नीचे 7 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं और 7 में से किन्हीं 6 के आपको आंसर देने हैं और हर क्वेश्चन 1 नंबर का होगा। इस तरह से 6 नंबर का आपका ये क्वेश्चन नंबर 2 भी हो गया। अब दोस्तों सेक्शन बी है राइटिंग, ठीक है, सेक्शन बी राइटिंग का है और ये दोस्तों 8 नंबर का है। जैसे कि आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ से स्टार्ट है, अ, ये क्वेश्चन नंबर जो 3 है ये 3 नंबर का है और जो क्वेश्चन नंबर 4 है इसमें जो है ए और, अ, बी करके है, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक करना होगा तो एक 5 नंबर का होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हो जाएगा दोस्तों 8 नंबर का ये हो जाएगा। अ, अब उसके बाद दोस्तों है सेक्शन सी लिटरेचर, ये 18 नंबर का आएगा दोस्तों। ये क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट, ठीक है। देखिए लिखा हुआ attempt any 5 of the 6 questions given below within 40 words each, ठीक है दोस्तों। आपके सामने 6 क्वेश्चंस लिखे होंगे, 6 में से किन्हीं 5 का कर-, आंसर देना है और एक क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो तकरीबन जो है 40 वर्ड्स के, अ, का आंसर होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और खूब अच्छे से आप इसको देख लें और जो आप जो दोस्तों जो आंसर दे उसकी ट-, ट-, जो है उसकी जो वर्ड्स है, यानी जे-, जितने वर्ड में कहे उतनी वर्ड्स में आप लिखने की पूरी कोशिश करें, ठीक है दोस्तों। तो आप ये देख लें, 1 2 3 4 5 6, 6 क्वेश्चन है, इनमें से किसी 5 को आपको करना होगा, दो पच्चीस दस एक क्वेश्चन 2 नंबर को 10 नंबर का आपका ये हो गया। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे देखिए लिखा हुआ answer in 2 of the following in about 120 to 140 words each, ठीक है दोस्तों।
यहाँ पे आपको जो है किन्हीं दो के आंसर आपको देने होंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, 2 है, तीन, तीन क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं, तीनों में से किन्हीं दो को आपको करना है। और एक, अ, जो आंसर होना चाहिए एक क्वेश्चन का वो 120 से लेकर के 150 वर्ड्स के, अ, आसपास का आंसर होना चाहिए। और एक क्वेश्चन दोस्तों जो है वो 4 नंबर का है। तो इस तरह से आप दो क्वेश्चन कर लेंगे तीनों में से किसी दो को, किन्हीं दो को, तो आपका 4 दूनी 8 नंबर का ये दोस्तों, अ, आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा, सिक्स, क्वेश्चन नंबर 6 जो है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन है। तो इस तरह दोस्तों आपका sample paper था जो मैंने आपके सामने रखा है। तो दोस्तों तैयारी बिल्कुल, अ, रखे रहिए ज़बरदस्त, और राइटिंग की ज़रूर पूरी कोशिश करें, राइटिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए। और सबसे पहला वो क्वेश्चन करें जो आपको अच्छे सबसे ज़्यादा आ रहा हो। तो दोस्तों ये, अ, sample paper था जो मैंने आपके सामने रखा है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।